Chanakya IAS Academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे 22वें विधि आयोग पर, जिसका गठन हाल ही में किया गया है। केंद्र सरकार ने चार साल के अंतराल के बाद देश में 22वें विधि आयोग का गठन करते हुए कर्नाटक हाईकोर्ट के पूर्व मुख्य न्यायाधीश ऋतुराज अवस्थी को आयोग का चेयरमैन नियुक्त किया है। जस्टिस अवस्थी की अध्यक्षता में गठित 22वें आयोग में केरल हाईकोर्ट के पूर्व जज justice K T Sankaran, professor Anand Paliwal, professor D P Verma, professor Raka Arya और एम करुणानिधि को सदस्य नियुक्त किया गया है। जस्टिस ऋतुराज अवस्थी वर्ष की शुरुआत में देश भर में चर्चा में आए थे, जब उनकी अध्यक्षता में पीठ ने हिजाब मामले में फैसला सुनाया था। 22वें विधि आयोग के बारे में अगर विस्तार से बात की जाए तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में 19 फरवरी 2020 को केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में 22वें विधि आयोग के गठन को मंजूरी दी गई थी, जिसका कार्यकाल सरकारी राजपत्र में गठन के आदेश के प्रकाशन की तिथि से तीन वर्ष की अवधि के लिए तय किया गया था और जो जटिल कानूनी मामलों में सरकार को सलाह देगा। 31 अगस्त 2018 को 21वें विधि आयोग का कार्यकाल पूरा होने के बाद से ही विधि आयोग के अध्यक्ष व सदस्यों का पद खाली रहा है। 21वें आयोग की समाप्ति के करीब डेढ़ वर्ष बाद सरकार ने फरवरी 2020 में 22वें आयोग के गठन को मंजूरी दी थी, लेकिन करीब चार साल तक सरकार आयोग का गठन नहीं कर पाई। आयोग में चेयरमैन और सदस्यों की नियुक्ति की मांग को लेकर अश्विनी उपाध्याय ने सुप्रीम कोर्ट में जनहित याचिका दायर की थी, जिसमें केंद्रीय गृह मंत्रालय, कानून एवं न्याय मंत्रालय और विधि आयोग को पक्षकार बनाया गया था। अब हम बात करेंगे विधि आयोग के बारे में। विधि आयोग भारत सरकार द्वारा समय-समय पर गठित एक गैर सांविधिक निकाय है। इसका मूल रूप से 1955 में गठन किया गया था। आयोग का पुनर्गठन तीन साल के लिए किया जाता है। मंत्रिमंडल की मंजूरी के बाद विधि मंत्रालय आयोग के गठन संबंधित अधिसूचना जारी करता है। आयोग का कार्यकाल अधिसूचना के प्रकाशन की तिथि से तीन साल तक के समय के लिए होता है। आयोग में चेयरमैन के साथ पूरे पैनल में चार सदस्य, एक सचिव सहित और कानून मंत्रालय में कानून और विधायी सचिव पदेन सदस्य होते हैं।
विधि आयोग न्याय प्रक्रियाओं में देरी और मामलों के तेजी से निपटान के लिए न्यायिक प्रक्रिया में सुधार के लिए अध्ययन और अनुसंधान करता है और साथ ही आयोग सौंपे गए कानून के विभिन्न पहलुओं पर सरकार को अपनी सलाह देने का कार्य करता है। अगर हम बात करें कि विधि आयोग है क्या और इसकी पृष्ठभूमि क्या है, तो विधि संबंधी विषयों पर महत्वपूर्ण सुझाव देने के लिए सरकारें आवश्यकता अनुसार आयोग नियुक्त कर देती हैं। इन्हें विधि आयोग या LawCommission कहा जाता है। स्वतंत्र भारत में अब तक 22 विधि आयोग बन चुके हैं। 21वें विधि आयोग का कार्यकाल 2018 तक था और न्यायमूर्ति बलबीर सिंह चौहान इसके अध्यक्ष और न्यायमूर्ति बलवीर सिंह चौहान इसके अध्यक्ष थे। 19 फरवरी 2020 को केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा 22वें विधि आयोग के गठन को मंजूरी दी गई थी, जिसका कार्यकाल सरकारी राजपत्र में गठन के आदेश के प्रकाशन की तिथि से तीन वर्ष की अवधि के लिए होगा और जो जटिल कानूनी मसलों पर सरकार को सलाह देगा, ये हम पहले भी बात कर चुके हैं। भारत का जो प्रथम विधि आयोग है वो 1833 के चार्टर एक्ट के अंतर्गत सन 1834 में बना। इसके निर्माण के समय भारत ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन में था। सुप्रीम कोर्ट में दायर याचिका में कहा गया है कि 22वें विधि आयोग के सामने मुख्य रूप से पांच बिंदु हैं जिन पर एक रिपोर्ट तैयार करनी है। इनमें दसवीं कक्षा तक समान शिक्षा, समान नागरिक संहिता, घुसपैठ के खिलाफ कानून, जनसंख्या नियंत्रण को लेकर रिपोर्ट और धर्मांतरण रोकने के लिए राष्ट्रीय स्तर पर कानून बनाने के लिए रिपोर्ट करने की बड़ी जिम्मेदारी है। रिपोर्ट तैयार होने रिपोर्ट तैयार होने से स्थिति स्पष्ट होगी और सरकार अपने स्तर पर आगे बढ़ सकेगी। इसके साथ ही विधि आयोग से संबंधित सारी जानकारियों पर हमने बात कर ली है। हम फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.